हेलो इस्टुरेंट्स चलिए आज हम लोग जो है थोड़सा हिंदी की पढ़ाई भी कर लेते हैं और खासा हम लोग शुरुआत करने वाले हैं सूर्दास सूर्दास जी की डेशना से अब इससे पहले कि हम उनकी डेशना को पढ़े हैं काविका अनन्द लें और उसका भावार्त समझें उससे पहले जो मों थोड़ा सा सूर्दास के बारे में जन लेते हैं अब सूर्दास का जन सन 1478 में माना जाता है माना इसलिए जाता है क्योंकि उस समय में कोई बर्थ सर्टिफेकेट वगेरा तो होता नहीं था कि definite जो होगा record होगा या फिस तरह कोई historical records भी नहीं तो इसलिए जो है और उसे में लोग इतना जो है डेट ओफ बर्थ वगएरा यार भी नहीं रखते थे जन्म तेठी को इतना जाद ध्यान पी नहीं दिया जाता था और इसलिए जो है ये मानिता पर आधारित है कि इनका जन्म जो है 1478 में हुआ था और ऐसी एक मानिता के मुत थे और जो अश्ट छाप जो कवियों का एक सम्मूह था उसमें वे सरवाधिक प्रसिद्ध माने जाते थे अब यहाँ पर जो है एक चीज विशेश्ट है कि ये अश्ट छाप क्या है तो अश्ट छाप कवी जो थे कह सकते हैं कि ये महापरभू श्री वल्लभाचारी जी औ उनके पुत्र श्री विठल नाच जी द्वारत अस्थापी जो है ये आठ भक्तिकालीन कवियों का एक सम्मूह था जो कि विभिन अपने पद एवं और कृतनों के माध्यम से जो है भगवान श्री कृष्ण की विभिन लिलाओं का गुनगान करते थे अश्ट छाप की अस् मत्रा 65 के आसपास में मानी जाती है इसमें जो है कुम्भन दास थे सूर दास थे कृष्ण दास थे परमानंद दास थे गौविंद स्वामी छीत स्वामी नंद दास वो चतुर भुज दास थे तो ये सभी जो है आपके मुखे कवी होगे अश्ट शाप कवी और सूर दास थे वो इन में से सबसे परमुक कवी माने जाते हैं वो मत्रा और विरिंदावन के बीच गव घाट है उसमें वहाँ पर रहते थे और वहाँ पर श्रीनास जी के मंदिर में भजन किरतन करते थे 1583 में पार्सौली में उनक सूर सारा वली और इसमें से सूर सागर सबसे अधिक लोग परिये रहा है सूर की कविताओं में आपको खेती वह पश्पालन करने वाले भारतिय समाज का जो दैनिक चित्र है वो आपको देखने को मिलता है मनुष्य की जो स्वाभाविक आदिते हैं व्रितियां हैं उनका चित्रन आपको इनके कविताओं में मिलता है लेकिन सबसे पर्मुख बात जो आपको ध्यान रखना है कि सूर की कविताओं में वातसल्य रस और श्रिंगार रस का जो है काफी महत्योपूर्ण स्थान होता है मैंने आप लोग जो है हिंदी साहित में जो विविन रस हैं उन की कवताओं में वातसले और श्रिंगार रस ये काफी बहुता में मिलता है सूर जो है अपनी रशनाओं में कृष्ण और गोपियों के प्रेम का जो वर्णन करते हैं वो उसे एक मानविय रूप देते हैं ठीक है और सूर ने जिस तरह से मानव प्रेम की गौरव गाथा की कह स किया है जीवन के प्रेम को पैदा किया है सूर के करताओं में आपको जो है ब्रज भाषा का प्रयोग मिलता है और कह सकते है कि जो लोक गीतों की परंपरा रही है उसी की ज्यादा जो है उत्कृष्ट करी के तौर पर इसे आप देख सकते हैं अब यहां आपकी पुस्तक मे सूर सागर के भ्रमर गीत से चार पद लिए गया है तो इसका संदर्व ऐसा है कि क्रिशन मत्रा जाने के बाद स्वयम लोटकर नहीं आए और उद्धव के जरिये गोपियों के पास संदेश भेजा था उद्धव ने निर्गुन ब्रह्म और योग का उपदेश देकर गोप और जो है गोपियों जुतनी भी थी वह कृष्न की दिवानि वह करते थी कृष्ण और गोपियों की रासलिला है उस पर बहुत बहुति जो है मनोरम काव्यों की डशना हो चुकी है तो अप ऐसे में जब कृष्ण, जो जाते हैं जब तो उसके बाद जो है गोपियों से वो बिछर जाते हैं गोपिया उनसे दूर हो गई हैं तो ऐसे में गोपिया जो है वो विरा की वेदना का अनुभब कर रही है विरा मतलब हो गया अलग हो जाने के कष्ट का अनुभब कर रही है और ऐसे में क्रिश्चन जो ह निर्गुन ब्रह्म और योग वगेर का उपदेश देखें कि यह संसार क्या है मुर्थ चीजों का कोई महत तो नहीं है तो इस तरह का उपदेश देकर वह गोपियों को बताते है लेकिन गोपियां उन्हें उन्हें प्रेम का मार्ग पसंद है और यही कारण है कि उद्धव जब उन्हें वो दार्षनिक ज्यान देना शुरू कर देते हैं ठीक ना तो उन्हें वो शुष्क संदेश जो है रुखा ये संदेश जो है वो पसंद नहीं आता है तब ही वहां एक भोड़ा आ जाता है और यहीं से जो है भ्रमरगीत का प्राडम होता है गोपियां जो है वो भ्रमर के बहाने भौड़े के बहाने ही जो है उद्धव पर व्यंग करती है पहले पद में गोपियां यह शिकायत करती है कि यदि उद्धव खुद कभी प्रेम में बंधे होते स्नेक के धागे में बंधे होते त दूसरे पद में गोपियां या स्विकार करती है कि उनके मन की अभिलाश आए उनके मन में ही रह गई और साथ ही साथ कृष्ण के पर्ती प्रेम के उनकी गहराई है उसको भी इसमें अभिवेक्ति मिलती है तीसरे पद में वो उधव की योग साधना को करवी कक्री ऐसा बतात अब राजनिती करने लगे और अंत में जो है वो उद्धव को भी राजधर्म का याद दिलाते हैं नहीं कि भही हम भी जनता हैं हमारे उपर भी ध्यान दिया के जिए तो चलिए यह रहा यह था कॉंटेक्स्ट कर सकते हैं इन कविताओं का अब जो है इन पदों का जो है हम पार्ट शुरू करते हैं तो यहाँ पर क्या है उद्धो तुम हो अतीबर भागी अपरस रहत सनेह तगाते नाहिन मन अनरागी पुराईन पात रहल जल भीतर तारस देह न दागी जियोंजल माहं तेल की गागरी बुंद न ताकों लागी प्रीति नदी मैं पाउन बोडियो द्रिश्टी न रूप परागी सूर्दास अब लाहम भोडी गुर्चाटी जियों पागी तो यहाँ पर जो है वो मुलता जो है वो व्यंग करते हुए भी जो है वो उद्धव को जो है वो अप तुम तो बहुत बढ़भागी हो वही बहुत बागवान हो किस्मत वाले हो अपरस रहत सनेह तगाते अपरस मतलब अच्छूता रहना ठीक है अपरस रहत सनेह तगाते अपरस का मतलब क्या हो जाता है अच्छूता रहना और स्तागा का मतलब हो गया धागा ठीक धागा को हो बंदन को हो तो मतलब कि तुम जो है प्रेम के धागे से तुम जो है अच्छूतर हो प्रेम के धागे से जो है तुम बंधी नहीं हो कभी भी और इसलिए जो है नाहिन मन अनुरागी और इसलिए तुम्हारे मन में जो है प्रेम का जो है कोई जो है भावी ही नहीं है तो तुम जो है बड़ी भागिसाली हो है ना अनुरागी का मतलब होता है प्रेम या प्रेम की भावना से जो कह सकते हो कि प्रेम की भावना जिसमें हो और फिर जो है वो उसको और ज्यादा ज करते हैं का नकाल का पत्ता तो कमल के पत्ते की खासियत क्या होती है ऑन पानी में रहता है लेकिन ही जैसे कि उधव जो है वो कृष्ण के पास मौजूद है कृष्ण के सामने मौजूद है है ना उसी तरह से जो है उसके बाबजूद भी जो है कृष्ण के परती प्रेम की जो है एक बुंद उनमी नहीं जगी है या कृष्ण जैसे व्यक्ति के साथ में रहते हुए भी उनक की गागरी तो तेल का मतलब तो आप समझेगे तो जैसे जल में जो है जल के मद में अगर तेल का बढ़ता ने रख दी ऐसा है तो उसमें जो है एक तेल में जो है एक बुंद भी पानी नहीं चिपक सकता है जिस तरह से कह सकते हो कि जल में जो तेल समाया है तेल के गागर पर पानी की एक बुंद नहीं टिकती है उसी तरह से जो है तुम्हारे शरीर पर प्रेम का एक दाग तक नहीं है जो जल माह तेल की गागरी बुंद न ताकाउं लागी प्रीती नदी में पाउं न बोड़ियो दृष्टी न रूप पड़ागी तो कहती हैं कि तुम्हारे शरीर पर क्रिश्ण के प्रेम का दाग तक नहीं है वो आगे जो है उस पर व्यंग करते हुए कहते है ठीक उसी परकार जिस तरह से पानी के बीच में रहते हुए भी जलके मद में रहते हुए भी तेल के गागर पर तेल के बरतर पर जो है पानी का एक बुंद नहीं टिकता है उसी तरह से तुम्हारे शरीर पर जो है प्रेम का एक दाग भी नहीं है प्रेम का एक अन्श भी नहीं है तो यह व्यंग है व्यंग क्यों है योगि अगर मालों हमार गोपिया जो है वो प्रेम वश्व हो गई थी प्रेम में जो है मुग्द हो गई थी उस कृष्ण के साथ रहते हुए भी तुम्हारे अंदर जो है प्रेम का एक अंश नहीं है तुम तो भई उतने ही महान हो जैसे कि पानी के मद में कमल का पत्ता है पानी के मद में तेल का गा आगे वो कहती है प्रीती नदी मैं पाउं न बोड़ियो द्रिष्टी न रूप पढ़ागी यह उद्धव तुमने तो प्रेम की नदी में कभी पैर डुबाया ही नहीं तुम्हारी द्रिष्टी जो है कभी उनके रूप पर पढ़ी ही नहीं और इसलिए तुम्हारे अंदर वो प्रेम कभी जगी ही नहीं पाया और कहते हैं कि हम तो भी भोले-भाले है सूरदास अबला हम भोड़ी हम लोग तो लेकिन भोले-भाले हैं तुम्हारी तरह होशयार हैं नहीं और इसलिए जो है हम क्रिश्न के प्रेम में इस तरह से डुबह हुए हैं इस तरह से लेकिन ये पद जो है एक तरफ जहां शिरुवाती चार-पांच पंक्तियों में जहां वो उद्धव के ऊपर तावर तोर जो है व्यंग्यों की बरसात कर देती हैं, अंतिम पद जो है वहां पर जो है वो साथी साथ कृष्ण के परती जो उनके अनरक्ति का भाव है, उसको भ हम लोग तब ही भोले भाली अबला हैं और हम तो क्रिष्ण के प्रेम में इस तरह से आ सकते हो चुके हैं, जैसे कि चीटी जो है वो गुर के साथ ले पड़ जाती है, चलिए ये जो है पहले पद का भावार्त हो गया, अब जो है हम दूसरे पद की बात करें मन की मन ही माज रही, कहिये जाए कौन पे उधो, ना ही परत कही, अवधी अधार आस आवन की, तनमन बिथा सही अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी, बिरहिनी बिरह दही, चाहती हुती, गुहारी जितही तैं, उत्तैं जार पही, सूर दास अवधीर धरही क्यों, मर जादा न लही तो क्या कह रही हैं, कोपियां यहाँ पर, वो गोपियां जो हैं, वो स्विकार करती हैं, कि उनकी मन की आखाँचायें जो हैं, वो मन में ही रह गई हैं उनके मन की आकान चाहें, उनके मन में ही रह गई हैं। चलिए, ऐसे करते हैं कि इस पद को जो हम अगले लिसनर पढ़ लेते हैं, अब इस बीच में जो है आप उपर वाले पद का पूरा पूरा भावार्थ लिखिएगा, ठीक है, और इसमें जो भी शब्द हैं, इनका मतलब जान लिजिएगा, और अगले आगे जो है, फिर हम इन पदों का भी क्रमशा अधियन करते चलेंगे, और इनका भावार्थ समझते चलेंगे, तो मिलते हैं फिर,